सब्सक्राइब कीजिए मेस एस्पेशल को और दवाईए इस घंटे को ताकि दैने करासी फल की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके नमस्कार जैसी आराम राध है राध है दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का 7 सेप्टेम्बर 2020 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 7 सेप्टेम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है पंचमी नक्षत्र है भरनी पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सोम बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 2 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6 बज के 35 मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 12 घंटे 32 मिनट 33 सेकेंड का महिना है अस्विन दोस्तों आज के दिन सुभ शमय नहीं है असुभ शमय सुरू होता है 12 बज के 43 मिनट पीम से एक बज के 33 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 7 बज के 36 मिनट एम से 9 बज के 10 मिनट एम तक आज के दिन दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के अंत में आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके कामकाज आपके काड़े अच्छित्र के बारे में दोस्तों कामकाज के दृष्टी कोन से आपका समय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है आज से पहले अगर आपका कोई महत्तपुर्ण काम किसी भी कारण से पूरा नहीं हुआ था तो आज के दिन अपने अधूरे काम को आप पूरा करने का प्रयास करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके कामकाज आपके काड़े च्छत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जयादा मिलेगा वैसे अगर आपके प्रेम शम्बंध की बात करें तो प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय शामान्य से बहुत जयादा बहुतर और सांदर है आजी के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका का साथ सपोर्ट आपको बहुत जयादा मिलेगा और इस वजह से आने वाले शम्बंध के दौरान आपके प्रेम शम्बंध में आपको कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी कौन से आपका शम्बंध शामान से बहुत जयादा नीचे है इसके बाद है आपका धन संपती, दोस्तों पैसों के दृष्टी कुन से भी आपका शमय अच्छा नहीं बीतेगा, आजी के दिन अपने फिजूल खर्ची पे आपको कंट्रोल करना होगा, अन्य था आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको पड़ेसानी का स सामना करना पड़ेगा और आपके पास पैसे ज्यादा मात्रा में नहीं रहेंगे, इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग, भाग्यसाली अंक और उपाई क्या है, दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है, नो यनी की आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है काला और नीला इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदर होगा दोस्तों आज के दिन आपको नसापान और मानसाहारी भोजन से दूर रहना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा तो दोस्तों यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद